कोई समस्या ही नहीं है, समझ में नहीं आ रहा है कि मेरा दोष क्या है, अपराध क्या क्या अपराध किया है मैंने। हम नए निर्वाचित हुए हैं अभी, हमें सारे नियम विधानसभा के क्या होता है, कैसे क्या होता है नहीं पता है। ये हमारे लेटर में लिखा हुआ था कि ऑनरेबल गवर्नर जिस जिनको अपॉइंट करेंगे या नॉमिनेट करेंगे वो ही हम हमको ओथ कंडक्ट करेंगे। हम वही जानना चाहते हैं कि कौन आ, आ, कि कौन हमारा ये ओथ कंडक्ट करेंगे, क्योंकि डेप्यूटी स्पीकर को या ऑनरेबल स्पीकर को उनके पास कोई इंटीमेशन नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर हम हम उसके अगेंस्ट कोई नहीं जा सकते, हम जाना भी नहीं चाहते, हम कॉन्स्टिट्यूशन को रिस्पेक्ट करते हैं। कोई समस्या ही नहीं है, समझ में नहीं आ रहा है कि मेरा दोष क्या है, अपराध क्या क्या अपराध किया है मैंने, आ, पता नहीं, समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि हम नए निर्वाचित हुए हैं अभी, हमें सारे नियम विधानसभा के क्या होता है, कैसे क्या होता है नहीं पता है, क्योंकि हम पहले विधायक नहीं बने हैं, ये पहली बार हम दोनों विधायक बने हैं। तो हम जानना चाहते हैं कि हम किस रास्ते पे चलें। हम हमें पता है कि ऑनरेबल गवर्नर हमें ओथ वो कंडक्ट करेंगे राजभवन में, उसमें हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है और होनी भी नहीं चाहिए। पर हम, हम हमारा सिर्फ यही क्वेश्चन था कि आ, क्योंकि हमारे लेटर में लिखा हुआ था कि ऑनरेबल गवर्नर जिस जिनको अपॉइंट करेंगे या नॉमिनेट करेंगे वो ही हम हमको ओथ कंडक्ट करेंगे राजभवन में। तो हम वही जानना चाहते हैं कि कौन आ, आ, कि कौन हमारा ये ओथ कंडक्ट करेंगे, क्योंकि डेप्यूटी स्पीकर को या ऑनरेबल स्पीकर को उनके पास कोई इंटीमेशन नहीं है। यूजुअली अगर गवर्नर नहीं ओथ लेंगे तो फिर वो स्पीकर को ही अपॉइंट करते हैं। लोकसभा में भी यही हो रहा है। कल माननीय प्रधानमंत्री ने भी स्पीकर से उन्होंने ओथ लिया। तो हमें हमें वही पूछना चाहते हैं हम कि क्यों हम नहीं ले सकते, हम तो विधानसभा में ही इलेक्ट हुए हैं ना, तो इसीलिए हम वेट कर रहे हैं उनका कि वो हमें कुछ दिशा दिखाएं और हम उस पर चलें। हम कोई विक्षोभ या कुछ नहीं कर रहे, हम सिर्फ उनका वेट कर रहे हैं। पता नहीं, क्योंकि देखिए हम तो निर्वाचित होके आए हैं पहली बार, तो हमारे परिवार में भी सब बहुत खुश हैं, परिवार सब हमारे असेंबली के लोग भी आ चुके हैं यहाँ पे बहुत जन, तो वो सब देखना चाहते हैं, वो सब रहना चाहते हैं, उसका they they all want to you know be part of my oath taking ceremony. तो उसका आनंद तो हम उनको नहीं दे पा रहे हैं। पता नहीं, हमें काम करने का मौका देना चाहिए, क्योंकि हम क्यों ऐसे प्लीड करेंगे, हम तो निर्वाचित होके आए हैं ना, जीत के आए हैं, लोगों के वोटों के आधार पर हम जीत के आए हैं मेजॉरिटी वोट पाके, तो फिर भी क्या पता नहीं, I I don't want to blame anyone, but please show us the right way, show us the correct way. Constitution के ऊपर हम हम उसके अगेंस्ट कोई नहीं जा सकते, हम जाना भी नहीं चाहते, हम कॉन्स्टिट्यूशन को रिस्पेक्ट करते हैं एंड uh, हम चाहते हैं कि हम अपना ओथ ले सकें और काम कर सकें सबके लिए।